सबी दोस्तों का वेलकम करते हैं आपके अपने यूटूब चैनल पर उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली उससे पहले आप सबी लोगों को हैपी नियर्ज दोस्तों पुराना साल जा चुका जैसे कि पुराना साल हमार जरूर बनाए तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी होने वाली है बहुत ही अच्छी हम जा रहे हैं जै माता नरसरी पे तो वहां पर आपको चलिए कुछ प्लांट दिखाते हैं कुछ रोज प्लांट आए हैं तो उसकी प्राइज आपको दिखाएंगे और दोस्तों उससे आपने हमारे चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो इसे सस्क्राइब करें और बैल आइकन ओन करें हम ने संडे को जाएंगे कापसेडा बॉर्डर वहां पर दोस्तों गार्निंग की सौप है जहां पर बहुत ही सस्ते रेटों पर फटिलाइजर और गमले वगेरा मिलते हैं तो वो वीडियो आप मिस ना करें तो इसको जरूर सस्क्राइब करें और ने संडे को आप वो वीडियो मिल जाएगी तो दोस्तों वीडियो मिस ना करें अभी चैनल को सस्क्राइब करें और बैल आइकन ओन करें और दोस्तों वीडियो को लाइक भी करतें तो ज्यादा समय ना के description में दे दूंगा तो आप वहाँ जाके check कर लें वहाँ पर मैं गूगल मैप भी दे दूंगा तो आप वहाँ check कर सकते हैं और हमें comment करके आपको पूछना ना पड़ेगा तो आप सबसे पहले यहां का description और यह देखिए पहले नमबर आप देख सकते हैं यहां पर जो है देशी विराइटी है यह तो इसकी प्राइज जो 30 रुपए है और यह छोटे पॉली बेग में लगा हुआ है और देख सकते हैं काफी अच्छे से फ्लाबरिंग हो रही है काफी ग्रीन प्लांट है और जो इ आप यह प्लांट कहां से लेकर आएं तो देख सकते हैं 30 रुपए प्राइज है इधर भी देखिए लगा हुआ है तो यह 30 रुपए इसकी प्राइज है कोई जादा नहीं है और इससे कम बाले भी आपको हम दिखा देते हैं तो आप वीडियो में बने रहिए तो दोस्तों यह देशी वेराइटी है तो 30 रुपए इसका रेट है और काफी अच्छे से फ्लाबरिंग हो रही है तो यह देखिए कितना रैड कलर है इसमें तो इधर देखिए इधर आपको लेके चलते हैं तो इधर देखिए इधर यह 20 रुपए तो यह इन्हों ने जो जमीन में इसी ब्राइटी होती है उस पर ज्यादा फ्लाबरिंग होती है तो इधर देखिए यह देंथस है तो यह 30 रुपए प्लांट आपको मिल जाएगा और आप कई कलरों में लेते हैं तो आपको इस पर डिसकाउंट भी मिलेगा तो आप देख सकते हैं दोस्तो यह देखिए इधर कितना खुबसूरत नजारा है यहां से रस इखटा कर रही है और अपने छटे में ले जाएगी सहद बनाने का काम कर रही है तो दोस्तो यह समनजारे देखने में दिल को बहुत सकून मिलता है तो दोस्तो 30 रुपए प्लांट है आप देख सकते है तो चलते हैं आप दूसरे plant के तरब भी आपको ले के चलते हैं तो ये देखे है ये दोस्तोग गेंडे की विराइटि इसे जाफरी कहते हैं तो दोस्तोग आप जब भी ये प्लाट ले जाते हैं किसी बड़े गमले में ट्रांस हुआन्ट भूर Homer BT. प्रट्टी का गमला आप जरूर यूज करें तो आपके प्लांट चार से पांच महीने मिल चलेंगे बहुत अच्छे से तो दोस्तों देख सकते हैं काफी अच्छे से इस पर फ्लावरिंग हो रही है और दोस्तों इसे हमें ओबर वाटरिंग नहीं करनी होती तो इधर देखि बहुत ही अच्छे ग्रीन प्लांट है कैलंडूला तो बिंटर सीजन का यह बहुत खुबसूरत प्लांट है तो आप इसे भी बाई कर सकते हैं 10 रुपे प्लांट है तो दोस्तों इधर देखिए इधर गेंदे लगा रखे हैं इन्होंने देखिए मेरी गोल्ड जिसे कहते हैं दोस्तों दो कलरों में है तो आप इसे 10 रुपे में बाई कर सकते हैं यह जमीन में लगे हुए प्लांट है तो आप इसको साम के समय ही बाई करें जब भी आपकी अपने आसपास की नरसरी से ले रहे हैं आप दूपहर में प्लांट ना ले क्योंकि दूपहर में जो प् अब ही मैं इसकी छोटी वेराइटी भी आपको दिखाता हूँ जिसमें छोटे छोटे फूल आते हैं मिनेचर वेराइटी उसे कहते हैं तो पहले इंगलिस रोज देख लिजिए जो 100 रुपेस का प्लांट है और ये छोटे से गमले में लगा हुआ है तो देख सकते हैं सारे गोफ ये सीजिए घर आते हैं वो हुआ है तो आप लांड वाइ करना है इंगलिस रोज थो ऐसे गमलों में कर सकते हैं जो 100 रुपे प्लांट है तो आप देख सकते हैं बस इनको आपको ले जा के अपने घर में रख देना है और ओबर वाटरिंग आपको जerting घ्यादा नही सब्सक्री मिल देखाता है दूसरा कलर जबाएट एक प्लांट जाते हैं तो देखें इस फ्लावर आप और आपको आपको कई प्लहों में मिल जाएगी आपको दूसरा कलर भी दिखाते हैं तो दोस्तों देखिए दूसरा कलर यह है मिनेटर वेराइटी so just cry काफी खुबसूरत राइटते हैं तो आप इन प्लांटों को यहांसे लह जा सकते हैं दोस्तों मेरे चैनल को तुम कि फटड़वंद सुस्क्राइब करें डीकण आपके लिए आने वाले समय भी नरसरी के अच्छे ची वीडियो लाते रहूं तो दोस्तों इधर देखें इधर रोज प्लांट की वो स्वरी रोज प्लांट की कटिंग यहां लगाई गई है तो आप देख सकते हैं और इनमें नई ग्रोथ सुरू हो गई है तो आप भी देखें रोज प्लांट की कटिंग लगा सकते पर इतना याद रखिए यह जो जितनी आप कटिंग देख रखे हैं यह सब देशी रोज है तो दोस्तों फिर मिलेंगे आपको नेस पीडियो में जल्दी चैनल सस्क्राइब कर लीजिए